सेंट्रल गवर्नमेंट तो गद्दारी कर रहे हैं इस देश के साथ, अदानी अंबानी का गुलाम बन के बैठे हैं। हम इसका कड़ी विरोध कर रहे हैं। किस किसके साथ गद्दारी कर रहे हैं मोदी जी? आप राम राम कह के कह के हमारे जो कामकाज लोग हैं उनको मार रहे आप। गैस सिलेंडर का रेट साढ़े बारह सौ करे सेंट्रल गवर्नमेंट, अभी नौ सौ पचास को क्या को निकाले हैं। वो कहते हैं हम इतना कम करें, नहीं, पहला तो सिर्फ साढ़े चार सौ था, अभी हम कहते हैं उस सिलेंडर को पाँच सौ रुपए तक आप कम करो, पाँच सौ रुपया कम करो, और गैस पेट्रोल डीजल का जो भी रेट है उसका कम करो।
This video presented by Manur Multi-Speciality Hospital, highly qualified and well-experienced doctors team for emergency and trauma care twenty-four into seven at Bale Hills Circle Ring Road, Gulbarga.
देखिए, gulbarga जिला पूरा सूखा पड़ा है, अकाल पड़ा है, और आ, हम thanks कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट अकाल घोषणा किया है। तो हमने कह, ये कहने के लिए इधर आए हैं, अकाल घोषणा करने के बाद समस्या हल नहीं होता, समस्या तो शुरू हो गया है। समस्या अगर हल करना है तो लोगों का समस्या क्या है वो समझना गवर्नमेंट का जिम्मेदारी बनती है। आज हमारे तीन संगठन, जनवादी महिला संगठन, दलित हक्कुಗಳ समिति और हमारे उद्योग खातरी कायिक जीविಗಳ संगठन, तीनों संगठन से आज हमने स्टेट गवर्नमेंट को ये मेमोरेंडम सबमिट कर रहे हैं कि अकाल के घोषणा के बाद अकाल के जो कामगार लेते हैं, पैकेज लेते हैं, काम लेते हैं, कि उस काम के दायरे के अंदर आप लोग मनरेगा है, उद्योग खातरी कायदा है, सौ दिन काम दे रहे हैं, मगर हम कहते इस अकाल के समय में दो सौ दिन देना, दो सौ दिन। इसके साथ उनका जो वेज है तीन सौ सोलह रुपया है। हम पूछते हैं तीन सौ सोलह रुपया से उनके जिंदगी नहीं गुजर सकते, सात सौ रुपया देना ये जरूरी है। और इसके साथ हमारे किसान लोग हैं, किसान लोग बहुत मुसीबत में पड़े हैं। किसान लोग उनके खेतों में जो घास आया है वो निकालने के लिए उनके पास पैसा नहीं है। एक तरफ किसान के पास पैसा नहीं है, दूसरी तरफ हमारे ग्राम पंचायत में हमारे लोग अगर काम पूछने के लिए गए तो वहाँ पी डी ओ कहते हैं कि यहाँ जगह कहाँ है बताओ, जगह ही नहीं है काम देने के लिए। हम कहते हैं देखो यहाँ जगह है, हमारे किसानों के जमीन में जो घास आया है वो हम उद्योग खातरी के अंदर लिए तो हमारे कामगार के लोग, हमारे लेबर लोग किसानों के जमीन में जाकर काम करते और उद्योग खातरी का पैसा वहां देना, किसानों का जमीन की अच्छा हो गया, किसान भी बच गए, हमारे लेबर लोगों को भी काम मिल गया और हमारे ग्राम पंचायत का पी डी ओ है, ग्राम पंचायत का चेयरमैन है, इनका समस्या भी, इनका सर दर्द भी हल हो गया। हम आग्रह करते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट का इंचार्ज मिनिस्टर है कि उन कंसर्न है उनको कि मनरेगा इंप्लीमेंट करने में उनका कंसर्न है। हम ये सुझाव देना चाहते, ये आग्रह करना चाहते कि आप हमारे किसानों का खेती का काम मनरेगा के अंदर ले लो। हालांकि सिर्फ घास निकालना नहीं है, पत्थर निकालने का है, अलग अलग काम है। वो तो है कृषि होंडा काम तो ऑलरेडी मनरेगा के अंदर है। ये कृषि होंडा और क्षेत्र बदू ये दोनों छोड़कर और भी दूसरा दूसरा काम है। ये सब काम अगर मनरेगा के अंदर आप लिए, इस सूखे के दिन में, इस अकाल के दिन में अगर लिए तो एक तरफ गांव के लोग बचते, दूसरे तरफ हमारे किसानों का की समस्या भी हल होता है। ये है अकाल के दिन में, बरगाल के दिन में काम लेने का तरीका। इसके साथ हमने कह रहे हैं गैस सिलेंडर का रेट साढ़े बारह सौ करे सेंट्रल गवर्नमेंट, अभी नौ सौ पचास को क्या को निकाले हैं। वो कहते हैं हम इतना कम करें, नहीं, पहला तो सिर्फ साढ़े चार सौ था, अभी हम कहते हैं उस सिलेंडर को पाँच सौ रुपए तक आप कम करो, पाँच सौ रुपया कम करो और गैस पेट्रोल डीजल का जो भी रेट है उसका कम करो। सेंट्रल गवर्नमेंट तो गद्दारी कर रहे हैं इस देश के साथ कि मनरेगा के अंदर हमारे लोग काम करके एक समय का तो खाना खाते हैं, मगर बी जे पी का मोदी सरकार पिछले समय में जो बजट रखे हैं, बजट के अंदर मनरेगा के लिए पैंतीस परसेंट से ज्यादा बजट कम दिया है कि कोविड के बाद कि मनरेगा में काम करने का संख्या बढ़ गया है, मगर इन्हों बजट ज्यादा रखने के बजाय बजट कम रखे हैं। किसका किस, किसके साथ गद्दारी कर रहे हैं मोदी जी? आप राम राम कह के कह के हमारे जो कामकाज लोग हैं उनको मार रहे आप। हम कहते हैं राम भी हमारे हैं और श्रमिक लोग भी हमारे हैं, आप इसके बीच में राम रहीम सब लोग हमारे हैं, आप इसके बीच में लोगों को हिंदू मुस्लिम का क्या क्या झगड़ा लगा के आप ना उस कॉर्पोरेट का सेवा करना चाहते, अदानी अंबानी का गुलाम बन के बैठे हैं। हम इसका कड़ी विरोध कर रहे हैं। अकाल के समय में तो उन लोगों का पेट भर जाता, उनका जेब भर जाता, जो कॉर्पोरेट लोग हैं उनके लिए हंसी खुशी की बात है कि अकाल पड़ गया, बहुत अच्छा हो गया, गरीब लोगों के नाम पे काम आता, हम दाम लेते, गरीब लोग मर जाते।
ये हमने कड़ी विरोध कर रहे हैं। आज हमने सरकार को जिला पंचायत में भी हमारे लोकल का प्रश्न भी है, लोग अगर अर्जी लेकर जाते पीडीओ कभी रिसीव नहीं देते, काम नहीं देते। उसके बारे में हमारे अधिकारी, हमारे यहाँ जो चीफ इंजीनियर है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, वो सब लोग इसका उत्तर देना जरूरी है। वो सब काम कर लेने के लिए आज ये हमारे तीनों संगठन यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
This video presented by Manur Multi-Speciality Hospital, highly qualified and well-experienced doctors team for emergency and trauma care twenty-four into seven at Bale Hill Circle Ring Road, Gulbarga.